आज की जो वीडियो है वो काफी खास होने वाली है, क्योंकि ये मैं एक्सपीरियंस से बता सकता हूं और जितने लोग देख रहे हैं वो भी इस चीज को सही मानेंगे, क्योंकि उनके आसपास भी कुछ इस तरह से होता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कामचोर Non Performing Employee को कैसे पहचाने कि वो आपके आसपास है, आपके सिस्टम में है, आपकी कंपनी में है और किस तरीके से आपको नुकसान पहुंचा रहा है। इस वीडियो से आपको पता चल जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट। आपने देखा होगा काफी सारी कंपनी में अगर आपको 100 Employee होंगे, 100 Employee, तो उसमें से कुछ 30 Employee ऐसे होंगे जो करीब बहुत सालों से उस कंपनी की सेवा कर रहे हैं और बड़े गर्व से कहते हैं कि हमें 10 साल हो गया, 15 साल हो गया, 20 साल हो गया, 25 साल हो गया इस कंपनी की सेवा करते हुए। उस 30 Employee में से 5 से 6 Employee परफॉर्मेंस वाले होते हैं और वो इतने दिनों तक कैसे टिके रह गए? कई लोग कहेंगे यार नॉन परफॉर्मिंग, नॉन परफॉर्मेंस वाले हैं तो कैसे टिके रह सकते हैं। तो अभी मैं इस वीडियो में आगे क्लियर कर दूंगा। 5 से 6 लोग होते हैं जो अपने टैलेंट के बल पर और कंपनी को आगे बढ़ाने में सहयोग करते हैं। उसके अलावा जो 25 लोग होते हैं वो होते हैं नॉन परफॉर्मर। कैसे बचते हैं, कैसे उनकी पहचान करनी है, चलिए मैं आपको बता दूं। एक टीम में 5 लोग हैं, 3 हैं परफॉर्मेंस वाले और 2 हैं नॉन परफॉर्मिंग वाले। कंपनी हमेशा टारगेट करती है उल्टा, जो परफॉर्म करता है उसको और ज्यादा परफॉर्म करवाने के चक्कर में रहती है, और जो नॉन परफॉर्मिंग होते हैं उनका भी एवरेज परफॉर्मेंस वाले Employee से निकालने के लिए परफॉर्मेंस वाले Employee पर ज्यादा अतिरिक्त दबाव दिया जाता है, उनसे ज्यादा एक्सपेक्टेशन की जाती है और किया जाता है कि पूरी टीम का जो सेल्स टारगेट डिफेक्ट आ रहा है वो उन्हीं परफॉर्मर द्वारा करवा लिया जाए, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। दिक्कत क्या होती है कि जो परफॉर्मर है उसके पास काफी सारे ऑप्शन होते हैं, क्योंकि वो परफॉर्मेंस कर रहा होता है तो उसका कॉन्फिडेंस काफी हाई होता है, नॉलेज काफी अच्छी होती है, इसीलिए वो परफॉर्म कर रहा होता है। तो वो दूसरी कंपनी में अपने लिए जगह बनाने लगता है, तलाशने लगता है। और बहुत सारे दूसरी कंपनी के जो सीनियर Employee हैं उनकी भी नजर उन बंदों पर रहती है, क्योंकि जो हीरा होता है उसकी चमक केवल उसी जगह पे नहीं होती, दूसरी कंपनियों में भी उसकी बात होती है। तो 5 में से 3 लोग तो परफॉर्मर हो गए, 2 लोग होते हैं नॉन परफॉर्मर। और जो नॉन परफॉर्मर होता है वो कंपनी छोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि उसे पता है यहां पर जैसे तैसे कट रही है, दूसरी जगह जाएंगे तो क्या पता कटे या ना कटे, यहां पर सेट है, फॉर्मूला सेट है, किस तरह से टिके रहना है, तो वो फॉर्मूला उनका काम कर रहा है। और कंपनी ऐसे लोगों पर पूरा दबाव भी बनाती है। मैं ये नहीं कहूँगा ऐसे लोगों को छोड़ा जाता है, ऐसे लोगों पर दबाव भी बनाया जाता है, लेकिन टारगेट इतना ज़्यादा होता है मैनेजर का, उसके ऊपर वाले मैनेजर का, कि वो इन चीज़ों पर बहुत कम फोकस कर पाते हैं और उनका हर महीने टारगेट अचीव करने के लिए गोल होता है और माइंड भी उधर ज़्यादा काम करता है। इन दो लोगों पर कम नज़र पड़ती है मैनेजर्स की और सिस्टम की। जब तक इन लोगों को प्रेशर करते रहो करते रहो, क्योंकि इनके पास टैलेंट होता नहीं है, इनको दूसरी जगह जाने से डर लगता है और दूसरी कंपनी के जो जान पहचान वाले लोग होते हैं वो भी इन लोगों को लेना नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें पता है जब यहाँ पर कुछ नहीं उखाड़ रहे तो हमारी कंपनी में क्या उखाड़ लेंगे। और नई कंपनी में इंटरव्यू वो दे नहीं पाएँगे क्योंकि उतनी स्किल्स होती नहीं है। तो ऐसे लोग कितना भी कुछ भी कहते रहो, बचते बचाते गाली खाते हुए चलते रहेंगे और इंतज़ार करते हैं उस दिन का कि कब ये तीन परफॉर्मर टीम के जो परफॉर्मर लोग हैं वो जल्दी से जल्दी फायर हो जाएँ, भाग जाएँ, दूसरी जगह नौकरी पा जाएँ और टीम टूट जाए। यानी पाँच लोगों की टीम है, दो उसमें से चले गए तो एक परफॉर्मर और दो नॉन परफॉर्मर बचेंगे। तो कंपनी का जो पूरा फोकस है वो उन दो वैकेंसीज को फिल करने में लग जाता है और जब तक वो फिल नहीं हो जाती और फिल होके जब दो एम्प्लॉय और आ जाते हैं, उनकी भी परफॉर्मेंस कुछ दिनों तक देखी जाती है, उसके बाद ही मन बनाया जाता है कि अब ये दो जो नॉन परफॉर्मर है इनको निकाला जाए। लेकिन ऐसी स्थिति आती नहीं है। अगर वो दो परफॉर्मर हुए तो वही फॉर्मूला ये नॉन परफॉर्मर उनके पीछे लगाएँगे, और वो अगर नॉन परफॉर्मर हुए यानी परफॉर्मर नहीं हुए तो इनको पता है किससे शिकायत करनी है, किसकी कान भरने हैं और किस तरीके से इस जो नया बंदा है इसको डिमोटिवेट और कर देना है कि ये खुद से छोड़ दे या कंपनी इसको निकाल दे। इसी तरह करते करते साल दर साल बीत जाते हैं और जब कोई माइंडेड पर्सन देखता है कंपनी के पीछे घूम के उस एम्प्लॉय को, तो उसे दिखते हैं कि नॉन परफॉर्मर जो एम्प्लॉय है टिका हुआ है, अपनी ज़िंदगी काट रहा है, और उस कंपनी में परफॉर्मर आए और चले गए, नॉन परफॉर्मर आए और वो उस सिस्टम को समझ नहीं सके और उससे पहले ही आउट हो गए। तो इस तरह से कुछ ऐसे नॉन परफॉर्मर हैं जो कंपनी में 20, 30, 10 साल, 15 साल से काम कर रहे हैं। अब मैं आपको बता दूँ एक हकीकत, अगर आपने किसी कंपनी बहुत दिनों तक काम कर लिया तो आपका तगड़ा इंटरव्यू होता है दूसरी कंपनी में, क्योंकि सबको इस चीज के बारे में काफी हद तक नॉलेज हो जाती है, एचआर को भी और मैनेजर्स को भी। तो ऐसे लोगों से कई क्रॉस क्वेश्चन किए जाते हैं कि आपको इतने साल हो गए, आपकी ग्रोथ क्यों नहीं हुई, आप मैनेजर क्यों नहीं बने, आपने इतना अचीव किया तो कंपनी ने आप पर ध्यान क्यों नहीं दिया, या आपके अंदर इतना टैलेंट है तो आपने अभी तक कहीं और ज्वाइन क्यों नहीं किया। तमाम तरह की चीजें होती हैं और उनका फिर कैरियर नहीं बन पाता और उसी कंपनी में वो लोग रहते हैं। तो ऐसे लोगों को सही टाइम पर अगर कंपनी निकाल दे तो परफॉर्मर लोग कंपनी छोड़ के नहीं जाएँगे, क्योंकि परफॉर्मर भी देखता है ना कि साले ये तो काम कर ही नहीं रहे, इनका भी टारगेट हमें ही पूरा करना पड़ता है, गाली हमें ही सुननी पड़ती है, क्योंकि हमें से उम्मीदें हैं कंपनी को, तो वो मजबूरी में बेचारे जाते हैं। तो ऐसे लोग ऐसे मिल जाएंगे। दूसरे चापलूस तरह के लोग रहते हैं, चापलूसी खूब करेंगे और परफॉर्मर लोग और जो अच्छे Employee हो उनको आउट करने के चक्कर में रहते हैं कि वो आउट हो और हमारी तरफ से कंपनी का ध्यान हट जाए, मैनेजर के ध्यान हमसे हट जाए, वो उसी में परेशान हो, उसकी टीम टूट जाएगी तो नए बंदे लेके आएगा और फिर हमारे पास से ध्यान होगा नहीं। और जब तक ध्यान आएगा तीन चार सालों में, तब तक मैनेजर की छुट्टी हो जाएगी और नया मैनेजर आ जाएगा, फिर वो नए मैनेजर को घुट्टी वही तीन चार साल करेंगे और मैनेजर चला जाएगा। तो इस तरीके से ये नॉन परफॉर्मर कंपनी को नुकसान पहुंचाते हैं, अच्छे Employee को नुकसान पहुंचाते हैं। और ऐसा मैंने बहुत सारी कंपनी में देखा। और सबसे बड़ी बात बता दूं कि कंपनियां इसीलिए बहुत कम ग्रोथ कर रही हैं, जो न्यू लॉन्च कंपनी है, जो लाला टाइप की कंपनी है, क्योंकि उनके पास ऐस, इनको पकड़ने का सिस्टम नहीं है। लेकिन एमएनसी जो है, एमएनसी कंपनी, बड़ी कंपनी, उनके पास पकड़ने का सिस्टम है, क्योंकि वो जितने भी Employee होते हैं उनकी एक ट्रैकिंग होती है एक्सेल सीट में और पूरा सिस्टम डेटाबेस में। तो वहां से वो जब भी उन लोगों का एनालिसिस करते हैं पूरी टीम का, तो पूरे रिकॉर्ड उकॉर्ड सारे आते रहते हैं और बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर होता है, वहां से वो चीज उनको पता चलती रहती है और वहां ऐसे लोग बच नहीं पाते। तो छोटी कंपनी, लाला टाइप की कंपनी, न्यू लॉन्च कंपनी को ऐसे लोग बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। और जब तक मालिक को, मैनेजर को समझ में आता है कि यार हमारे कुछ इतने सारे अच्छे Employee वो चला गया, वो चला गया, इसकी वजह से चला गया, वो बहुत बाद में पता चलता है। तब तक आपकी कंपनी खत्म हो चुकी होती है और आपकी कंपनी बहुत स्ट्रगल कर रही होती है, तो कोई फायदा नहीं होता। ऐसे लोगों को पहचानिए और अच्छे Employee को अपने सिस्टम में रोक के रखिए। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि ऐसा होता है। और जब तक मालिक को समझ में आता है, जब तक मैनेजर्स को समझ में आता है, तब तक लेट हो चुका होता है और कंपनी बर्बाद हो चुकी होती है। काफी दिनों से मैं सोच रहा था यार ये चीज मैं बताऊं, कुछ लोगों को मेरी ये वीडियो देख के काफी आइडिया मिलेगा जो नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, नया बिजनेस स्टार्ट कर रखा है, मैनेजर हैं, अच्छे मैनेजर हैं, और इन चीज़ों में, इन लफड़ों में वो उनका बहुत बड़ा नुकसान होता है, कंपनी का भी नुकसान होता है। तो मैंने सोचा कि लाओ मेरा एक्सपीरियंस कुछ काम कर जाएगा, किसी काम आ जाएगा, तो मैं ये वीडियो बना दूं। अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर कर दिए, और आपका भी जो व्यू हो, जो भी कमेंट करना चाहते हैं कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, क्योंकि मैंने अपने नज़रिए से देखा, आप अपने नज़रिए से देखेंगे, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए।